A very good uh, a very good evening class. A very good evening class. फटाफट सभी लोग आ जाइएगा। अ वेरी गुड इवनिंग, फटाफट इसको शेयर कर दीजिएगा। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग। I welcome you all in Mahendra's official YouTube channel. तो आज इस साल की अंतिम क्लास करते हैं। ऐसा नहीं है कि कल नहीं मिलेंगे, कल भी मुलाकात करेंगे। तो यहाँ पर सर मैं न्यू स्टूडेंट हूँ, SSC CGL प्रिपरेशन जीए के पिछले क्लासेस छूट गए हैं, मैं क्या करूँ? ओके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, उसको प्रिपेयर करिए। हाँ, उसको प्रिपेयर करिए, बस करते रहिए, लगातार लगे रहिए, सब कुछ बेहतर होगा। चलिए फटाफट यहाँ पर बात करते हैं। साउंड परफेक्ट है, साउंड में कोई इशू नहीं है, वेरी गुड। फटाफट आइएगा, एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं कल की क्लासेस का। कल ज्योग्राफी के एमसीक्यूज थे, आज भी ज्योग्राफी के एमसीक्यूज लेके आऊँगा मैं आपके सामने। चलिए फटाफट, यहाँ तक कोई इशू नहीं है, जल्दी से आइएगा, फटाफट इसको शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और क्या कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आगे बात करते हैं यहाँ पे, आगे बात करते हैं यहाँ पे, फटाफट आ जाइए सभी लोग, फिर आगे बात करते हैं यहाँ पे। यस, पीछे वाले वीडियो देख लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हम्म, चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। तो हम लोगों ने यहाँ पर बहुत सारे लेक्चर्स प्रिपेयर किए हैं, ठीक है, आज भी हम लोग प्रिपेयर करेंगे, बहुत सारी बातें करेंगे। तो कल हम लोगों ने क्या-क्या बातें करी थी, कल हम लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चंस देखे थे यहाँ पर। I hope you remember that. ये सारे क्वेश्चंस आपको तैयार होंगे, ये सारे क्वेश्चन आपको तैयार होंगे। कल मैंने सिस्मोग्राफी, भूकंप से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस पे बात करी थी हम लोगों ने। यस नो, फटाफट बताइएगा, जल्दी से बताइएगा, फिर आगे बात करते हैं। जल्दी से बताइएगा, फिर आगे बात किया जाता है। चलिए, I am audible perfectly, yes और नो? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चलिए लाइव शो हो रहा है, ओके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आइए, तो ये सारे क्वेश्चन देख रहे थे हम लोगों ने। मैग्नीट्यूड पे बात की थी, रिक्टर स्केल पे बात की थी, रिक्टर स्केल प्रॉपरली देखा था कल हम लोगों ने। और फिर हम लोगों ने कल यहाँ पर बहुत सारे विंड वेन, बैरोमीटर, ठीक है, उसके अल्टीमीटर, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी थी कल। यस और नो? कल के क्वेश्चन में तो कई कई यहाँ पर स्टूडेंट होंगे जो नए जुड़ रहे होंगे, कल के क्वेश्चन देखने होंगे। तो कल के क्वेश्चन मैंने यहाँ पर ये करवाए थे, अल्टीमीटर, रेन गॉज, उसके बाद में देखो हर एक चीज़ के बारे में सिक्स यहाँ पर सिक्स मैक्सिमम सिक्स मिनिमम थर्मोमीटर के बारे में बात करी थी हम लोगों ने। फटाफट जल्दी से आइए, जल्दी से सभी लोग आइए, फटाफट इसको शेयर कर दीजिएगा, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। परफेक्ट है हर चीज़, वेरी गुड। ईपी सेंटर पे कल बात करी थी हम लोगों ने भूकंप के, और कल ही जो एक मैग्नीट्यूड आया क्रोएशिया में, जिसकी कैपिटल मैंने ज़ाग्रेब बताई थी, वो आपको बताया ये नेटो मेंबर है और साथ में यूरोपियन यूनियन का भी मेंबर है। तो यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, फटाफट ये बता दीजिएगा। हेडक्वार्टर ऑफ यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, फटाफट आइए।
चलिए फटाफट आइएगा। हाँ तो इसीलिए तो बता रहे हैं, जो क्लास नहीं कर पाए उन्हीं के लिए बता रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो नए स्टूडेंट आए उन लोग उन, उन लोगों को भी यहाँ पर बता रहे हैं। कल हम लोगों ने यहाँ पर सुनामी अर्थक्वेक से रिलेटेड क्वेश्चन देखे थे। उसके बाद ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखा था एफेलियन, ठीक है। साइक्लोन पर क्वेश्चन देखे थे, साइक्लोन के पूरा डिवीजन देखा था, साइक्लोन कहाँ पे किस तरह के साइक्लोन आते हैं, ठीक है। मकर रेखा पर, कर्क रेखा पर, यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट साइक्लोन्स के बारे में बात करी थी हम लोगों ने। टाइफून, ठीक है, इंडियन ओशन में कौन सा आता है, हैरिकेन, हैरिकेन कहाँ पर आता है, कैरिबियन ओशन में टॉर्नेडोज कहाँ पे आते हैं, विली विली कहाँ पर आता है, ये सारी बातें कर रहे थे हम लोग। ये सुनो, फटाफट आइए, फटाफट आइएगा, हम्म, फटाफट आइएगा सभी लोग जल्दी से। हम्म, आगे यहाँ पे हम लोगों ने बात करी थी किसके बारे में, ओशंस के बारे में, रिंग ऑफ फायर के बारे में बात करी थी, बहुत सारी बातें करी थी रिंग ऑफ फायर को लेकर हम लोगों ने। ये सुनो, फिर हम लोगों ने यहाँ पर बात करी थी मून की ग्रेविटी पर, कि मून पर जो एटमॉस्फेयर नहीं है उसके लिए क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी पर बात करी थी हम लोगों ने। ये सुनो, जल्दी से बता, फटाफट इसको शेयर कर दीजिएगा। क्लास नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर से चल रहा है, बट डेली हम एमसीक्यूज पर फोकस करते हैं। जो एमसीक्यूज Previous Year Questions में, सॉरी प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, उनसे हम यहाँ पर टॉपिक्स की गहराई तक जाने की कोशिश करते हैं। Good evening all of you, फटाफट इसको शेयर कर दीजिएगा भाई। तो ये कल लास्ट टॉपिक चल रहा था पैरिगी और एपोगी पे। ये सुनो, फटाफट बताइए, पैरिगी और एपोगी पे चल रहा था, ये सुनो फटाफट बताइएगा। आगे की ओर बात करते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करेंगे आज, जल्दी से। हम्म, चलिए आगे बात करते हैं। हम्म, ब्रसेल्स में है, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे राहुल, ब्रसेल्स में है, जिनेवा में नहीं है, जिनेवा में नहीं है, ब्रसेल्स में है, ब्रसेल्स में है, बेल्जियम, ब्रसेल्स किसकी कैपिटल है, बेल्जियम की कैपिटल है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, ये लास्ट टाइम बात कर रहे थे, ठीक है, क्यों ब्राइटर दिखता है, क्यों यहाँ पर ज्यादा लाइटर दिखता है, इस पर बात कर रहे थे। आज हम बात करेंगे यहाँ पर अनदर क्वेश्चंस पे। चलिए, gravitational force is maximum at which one of the following places, निम्नलिखित में से कौन से प्लेसेस पर हमारी गुरुत्वाकर्षण बल सबसे अधिक होता है, गुरुत्वाकर्षण बल सबसे अधिक होता है, तो फटाफट यहाँ पर आंसर करिएगा। एट इक्वेटर, इक्वेटर पे, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पे, और वहीं पर ध्रुवों पर। जल्दी से फटाफट आइएगा और फटाफट रिप्लाई करिएगा। ध्रुवों पर सबसे अधिक होता है कि यहाँ पर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे अधिक होता है या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पे होता है। जल्दी से आइएगा, फटाफट रिप्लाई करिएगा। आगे की ओर बात करते हैं, चलिए फटाफट रिप्लाई करिएगा यहाँ पे। चलिए जल्दी से रिप्लाई करना शुरू करिए। बेल्जियम आंसर हो गया है, बेल्जियम आंसर हो गया है। चलिए बहुत अच्छे, बहुत अच्छे बिट्टू, ओके वेरी गुड, बहुत बढ़िया। फटाफट रिप्लाई करो भाई। हम्म, जल्दी से फटाफट शेयर भी कर दीजिएगा इसको, ठीक है। तो आगे बात करते हैं पोल्स पे। वेरी गुड, सुजाता, सुजाता दास मैम ने बोल दिया है यहाँ पे आंसर, करेक्ट आंसर यहाँ पर बहुत सारे लोग बोल रहे हैं सर, वेरी गुड, बहुत बढ़िया।
ठीक है, very good, at the poles. अब यहाँ पे देखो इसका एक रीजन मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि होता क्या है, ध्यान सुनना, जो हमारी पृथ्वी है, जो हमारी अर्थ है, वो क्या कर रही है, इस प्रकार से है। और हमारी पृथ्वी पे अगर हम बात बोले तो इक्वेटोरियल जो लेंथ है, जो इक्वेटोरियल, अ, यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं, अ, डायमीटर है वो ज़्यादा है, ठीक है। ये कितनी डिस्टेंस है, ये है अप्रॉक्सीमेटली, अ, 12714, और ये कितनी डिस्टेंस है, 12757। और इन दोनों के बीच का डिफरेंस अगर मैं देखूं तो ये, ये कौन सी लाइन है भाई, ये इक्वेटोरियल, इक्वेटोरियल क्या है भाई, ये इक्वेटोरियल डायमीटर है, क्लियर हो रहा है। और ये क्या है सर, पोलर डायमीटर है, पोल का डायमीटर, डायामीटर बोल रहा हूं इसीलिए रेडियस नहीं बोल रहा हूं। आई होप क्लियर है यहाँ तक। इन दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा है सर, डिफरेंस अप्रोक्सीमेटली कितना आ रहा है सर, जल्दी से बताइएगा, 46 आ रहा है। आई होप यहाँ तक क्लियर है, फटाफट बताइए। हाँ, परफेक्ट आंसर पोल है। अब यहाँ पे उसका रीजन भी देख लीजिए, क्योंकि ग्रेविटी क्या होता है यहाँ पर ज़्यादा होती है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि हमारी जब अर्थ क्या करती है, ध्यान सुनना, जब हमारी अर्थ अपनी एक्सिस पे इस प्रकार से घूम रही होती है, अपनी एक्सिस पे इस तरीके से घूम रही होती है, किस डायरेक्शन में घूम रही होती है sir, west to east direction में घूम रही है, वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में यहाँ पर रोटेट कर रही है। क्या कर रही है सर, रोटेट कर रही है। आई होप फटाफट इसको शेयर कर देना, ठीक है। डेली बस, अ, पुराने जो भी हैं वीडियोस उनको देखते चलिए, बस हो जाएगा, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ पे, हाँ वेरी गुड, बहुत बढ़िया, इसकी वजह से होता क्या है कि यहाँ पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ज़्यादा हो जाता है। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है, सेंट्रीपीटल और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है, आप किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर एंगुलर मोमेंटम देंगे, अगर एंगुलरली उसको क्या करेंगे, रोटेट करेंगे, तो इस तरीके से बाहर की ओर उस पर क्या लगता है, एक फोर्स लगता है। जो बाहर की ओर फोर्स लगता है उसको बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, और एक जो अंदर की तरफ फोर्स लगता है, एक जो अंदर की तरफ फोर्स लगता है उसको हम लोग बोलते हैं centripetal force. I hope clear है, यस और नो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगल ग्रेविटी मिनिमम हो जाती है एट इक्वेटर। इक्वेटर पे क्या होती है, ग्रेविटी जो है वो मिनिमम हो जाती है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ज्यादा हो जाता है। हाँ, इसलिए भी हो सकता है कोर से डिस्टेंस, डिस्टेंस इसलिए तो बताया मैंने, मैंने इसीलिए यहाँ पर डिस्टेंस भी बता दिया आपको, ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि ये डिस्टेंस कम है, ये डिस्टेंस ज्यादा है। आई होप क्लियर है। और वो भी कितना ज्यादा है, अगर काउंट भी करोगे, अगर काउंट भी करोगे तो 23, अ, रेडियस ज्यादा है, 23 रेडियस ज्यादा है, डायमीटर में डबल हो जाता है वही चीज। यस और नो, जल्दी से फटाफट इसको बहुत ज़्यादा यूजफुल है, चाहे सी एच एस एल के लिए बात कर ले, चाहे सी जी एल के लिए बात कर ले, बस डेली आइए, इससे क्या होगा, आपका चीज़ें क्लैरिफाई होती रहेंगी। आई होप क्लियर है यहाँ तक। चलिए अब यहाँ पर क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स मैक्सिमम होता है, यहाँ पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगभग लगभग जीरो होता है, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है, एक बात बताइए, जब कोई गेंद नाच रही होगी या कोई, अ, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि कोई भी चीज़ इस तरीके से टैप है, लट्टू जिसको बोलते हैं, बचपन में देखा होगा, वो अपनी एक्सिस पे इस तरीके से घूम रहा होता है ना, तो हमेशा फोर्स कहाँ पे, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इस तरह पे लगता है, यहाँ पे तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जीरो होता है, तो यहाँ पर क्या होता है, ग्रेविटी हो जाती है ज्यादा। आई होप क्लियर हो रही चीजें, आई होप क्लियर हो रही है। हम्म, कोरियोलिस फोर्स इक्वेटर पे मैक्सिमम होता है, ये ध्यान रख लीजिएगा, कोरियोलिस फोर्स इक्वेटर पे मैक्सिमम होता है। कोरियोलिस फोर्स के बारे में मैंने बताया हुआ है कि वो इस तरीके से एस शेप में काम करता है, ठीक है। कैसे, अब कोरियोलिस फोर्स की अगर आप यहाँ पे बात करें, इसको यहाँ पे क्या होता है कि जो विंड्स होती हैं वो राइट डायरेक्शन में मूव कर जाती है नदर्न हेमिस्फीयर में, नदर्न हेमिस्फीयर में राइट डायरेक्शन मूव कर जाती है और लेफ्ट डायरेक्शन में मूव कर जाती है कहाँ, सदर्न हेमिस्फीयर में। राइट डायरेक्शन में, राइट डायरेक्शन में कहाँ पर, नदर्न हेमिस्फीयर, और लेफ्ट डायरेक्शन में कहाँ पर, जल्दी फटाफट इसको शेयर कर दीजिएगा सदर्न हेमिस्फीयर पर। आई होप क्लियर है यहाँ पर, परफेक्टली क्लियर हो गया आपको, कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट क्लियर करना है मेरी जिम्मेदारी, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है वॉल्केनो से। Highest active volcano, highest active volcano, highest active volcano, जल्दी से आइएगा यहाँ पे, जल्दी से आइएगा, हाईएस्ट एक्टिव वॉल्केनो जल्दी से बताइएगा। Gravity maximum at the, obviously बात है सेंटर में तो रहेगी ना। चलिए फटाफट इसको शेयर कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ रहा है आपके सामने, सबसे ज्यादा मैक्सिमम एक्टिव वॉल्केनो कहां पर होगा, ये एक्टिव वॉल्केनो कहां पर होगा, जल्दी से बताइए फटाफट, कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, ठीक है, जल्दी से फटाफट आइएगा, जल्दी से आइए यहाँ पे। हम्म, एटना, माउंट एटना कहां पर है सर, इटली में है, ठीक है। फ्यूजियामा कहां पर है सर, जापान में है। कैटापॉक्सी कहां पर है सर, इक्वाडोर में है। कहां पे है, नाम भी बता दिए सारे, ठीक है। हाँ, अब माउंट टाई कहां पर है, क्वेश्चन मार्क, माउंट टाई कहां पर है, क्वेश्चन मार्क, जल्दी से बताइएगा। सबसे ज्यादा हाईली, हाईएस्ट बोल रहा है, हाईएस्ट मतलब हाइट भी हो उसमें, हाइट भी हो उसमें, और साथ ही साथ में हाइट भी हो उसमें, और साथ ही साथ में यहाँ पर मैं वॉल्केनो खत्म करा चुका हूँ। देखो यहाँ पे अगर मैं ज्योग्राफी की बात करता हूँ, अगर मैं ज्योग्राफी की बात करता हूँ तो मैंने कौन-कौन से कॉन्सेप्ट कवर करा दिए। अगर मैं बात बोलूँ तो मैंने, अ, सोलर सिस्टम कवर कराया, आई होप यू रिमेंबर, पूरे सारे प्लैनेट कवर करा दिए एक ही चार्ट में, एक ही चार्ट में, एक सिंगल चार्ट था, उस चार्ट में ही सारी जो मेजर बातें आती हैं वो सारी बता दी थी मैंने। उसके बाद यहाँ पर मैंने अर्थ में अगर मैं बोलूँ लैटिट्यूड, लैटिट्यूड एंड लॉन्जिट्यूड भी पढ़ा दिया था, अगर आप शुरू से क्लासें कर रहे हैं, ठीक है, लॉन्जिट्यूड भी पढ़ा दिया था, अक्षांश और देशांतर। उसी के साथ में अगर मैं यहाँ पर आपसे बात करूँ, फिर मैंने यहाँ पर आपको याद होगा मैंने इंटीरियर ऑफ अर्थ भी पढ़ा दिया है, मतलब जिसमें हम लोग कोर मेंटल क्रस्ट की बात कर रहे होते हैं। आई होप रिमेंबर है आपको, है ना, आपको याद होगा मैंने अलग अलग यहाँ पर डिसकंटिन्यूटी भी बताई थी, अलग अलग तरह की डिसकंटिन्यूटी भी बताई थी। आई होप क्लियर है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। हाँ, इंडोनेशिया माउंट ताई, बहुत बढ़िया, राइट आंसर, ठीक है। अब यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है कैटापॉक्सी, ठीक है, कैटोपॉक्सी हाईएस्ट बोला गया है यहाँ पे, हाईएस्ट, ठीक है। अब देखना है यहाँ पे, ध्यान सुनना, हम्म हम्म चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं, वेरी गुड। इंडोनेशिया के पास में है यहाँ पे इंडोनेशिया माउंट टाई, ठीक है। चलिए क्लियर है यहाँ पर, आगे बात कर लेते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देख ली। उसके बाद में मैंने आपको यहाँ पर क्लासिफिकेशन यहाँ पे इंटीरियर ऑफ द अर्थ पढ़ा दिया था। उसके बाद मैंने प्लेट टेक्टोनिक्स भी पढ़ा दिया, ठीक है, प्लेट टेक्टोनिक्स की थ्योरी भी पढ़ा दी यहाँ पर मैंने। और मैंने क्या क्या पढ़ा दिया था यहाँ पे, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट भी पढ़ा दिया यहाँ पर, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट भी पढ़ाया था मैंने। उसके बाद एटमॉस्फेयर भी पढ़ा दिया, एटमॉस्फेरिक प्रेशर बेल्ट भी पढ़ा दिया, एटमॉस्फेरिक प्रेशर बेल्ट भी पढ़ा दिया है। I hope you remember that, ठीक है। उसी के साथ साथ में मैंने हम लोग हम लोग आपस में साइक्लोन लास्ट टाइम बात कर चुके हैं, ठीक है, अर्थक्वेक पे भी बात कर चुके हैं, आई होप क्लियर है, वॉल्केनोज पे भी बात कर चुके हैं, रॉक्स पे भी बात कर चुके हैं, एंड मिनरल्स पे भी, ओर पे भी बात कर चुके हैं। I hope you remember that, minerals and ore पे भी बात कर चुके हैं। अगर जो फर्स्ट डे से मेरी क्लास कर रहे हैं उनको पता है ज्योग्राफी में हम ये ये टॉपिक, मैं क्वेश्चन से कॉन्सेप्ट पे जाने का प्रयास करता हूँ, क्वेश्चन से कॉन्सेप्ट पे जाने का प्रयास करता हूँ। आई होप क्लियर है, ठीक है। तो आपको याद होगा, ठीक है, हम लोगों ने शुरुआत यहाँ पर करी थी इस तरीके से, ठीक है। बहुत सारे यहाँ पर स्लाइड्स हम लोगों ने देखी थी, इफ यू रिमेंबर दैट, बहुत सारी स्लाइड्स हम लोगों ने देखी थी। ये सारी स्लाइड्स मैं बनाते चलता हूँ एक साथ, ठीक है। ये सारी स्लाइड हम लोगों ने बात करी थी, एक सेकेंड, सेकेंड, एक सेकेंड बस। हम्म, ये सारी स्लाइड्स हम लोगों ने देखी थी। हम्म, ये देखो, एक क्विक रिवीजन ले लेते हैं वॉल्केनो का, याद आया, ये वाली स्लाइड थी। हम्म, सारा रिवीजन ले लेते हैं हम लोग। देखो वॉल्केनोस बताए थे पूरा वे में लास्ट स्लाइड में, ये सुनो, इसीलिए स्लाइड्स रखता हूँ ताकि आपको समझ में आता रहे। हम्म, मैग्मा बताया रहा ये सब मैंने, जल्दी फटाफट आइए। तीन तरह के वॉल्केनोस बताए थे आपको, याद होगा, तीन तरह के वॉल्केनोस बताए थे मैंने यहाँ पे, ठीक है। एक्सटिंक्ट वॉल्केनो, डॉर्मेंट वॉल्केनो और active volcano. I hope you remember that. सबके नाम भी बताए थे मैंने यहाँ पर। एक्सटिंक्ट वॉल्केनो के नाम यहाँ पर मैंने बताए थे, हवाईयन आइलैंड था, माउंट कुल्लू था, ठीक है। ये सारे नाम हम लोगों ने बात करी थी लास्ट टू लास्ट टाइम, ठीक है।
Yes no you remember that. चलिए कोई बात नहीं है, आपकी फर्स्ट क्लास है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। फर्स्ट क्लास है, धीरे धीरे करते रहिए, सारी क्लासेस आपको मिलती रहेंगी, सारी क्लासेस आपको मिलती रहेंगी। ये डॉर्मेंट वॉल्केनो जिसको सुप्त वॉल्केनो बोल देते हैं। अब active volcano Mount Etna Italy में, इंडिया में बैरन आइलैंड। जब हम इंडिया की बात करते हैं, ये हमारा भारत है और भारत में, हाँ चलिए इसमें भी डिस्कशन लाऊँगा मैं क्लाइमेट और सॉइल पे भी, जैसे जैसे क्वेश्चन आएँगे वैसे वैसे क्वेश्चन करिए ना भाई, ठीक है। यहाँ पे आइलैंड ग्रुप बताए थे मैंने, I hope you remember, Andaman and Nicobar. Andaman and Nicobar में यहाँ पे दो आइलैंड होते हैं, एक तो आपका कौन सा होता है यहाँ पे सर, एक बैरन आइलैंड है और एक यहाँ पर, अ, निकोबार, यहाँ पे बैरन आइलैंड, ठीक है, जो इंडिया का एक्टिव वॉल्केनो है, ठीक है। ये सारे इटली के, माउंट एटना इटली में है, ठीक है। ये सारी बातें हम लोगों ने करी थी, I hope you remember that, ठीक है। ये सारी रिंग ऑफ फायर की हम लोगों ने बात करी थी, जो मैं बार बार बात करता रहता हूँ आपसे, ठीक है। हम्म, ये सारी बातें हम लोगों ने करी थी, इफ यू रिमेंबर दैट, ठीक है। ये, अ, मेजर जितने भी आपके हैं वॉल्केनोज, ठीक है। चलिए, तो अब आप ये नहीं कह सकते हैं कि सर आपने पढ़ाया नहीं है, ठीक है। हाँ पढ़िए थोड़ा सा, ठीक है। हम्म, चलिए आगे बात करते हैं, अपने क्वेश्चंस पे बात कर लेते हैं आज। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं अपने पास में आज, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, उन सारे क्वेश्चंस को भी कवर अप करेंगे। चलिए ठीक है, राइट आंसर क्या है सर? कैटापॉक्सी। क्लियर? फटाफट चलिए, फटाफट शेयर कर दीजिए इसको, ठीक है। हम्म जी, चलिए यहाँ पर आप देखिए टेलीग्राम आपको कहाँ पर मिल, यहाँ पर क्या होता है टेलीग्राम पे यहाँ पर आपको क्या मिल जाता है भाई, पीपीटी मिल जाती है या फिर पीडीएफ मिल जाती है यहाँ पर आपको, GS GA with Sanjay sir पे, ठीक है, GS GA with Sanjay sir पे यहाँ पे पीडीएफ मिल जाता है। और यहाँ पे आप क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं, आप क्वेश्चंस करिए, बस क्वेश्चंस करिए, आपको आंसर जरूर मिलेंगे। चलिए उसी के लिए तो है भाई। अब यहाँ पर अगर देखें थोड़ा सा जूम करके इस जगह पे, इसको थोड़ा सा जूम करके देखें तो आपको बहुत सारे माउंटेन दिखाई देगा। अब कैटापॉक्सी कहाँ पर दिख रहा है आपको? कैटापॉक्सी कहाँ पर दिख रहा है यहाँ पर आपको? कैटापॉक्सी दिख रहा है सर आपको कहाँ पर? बहुत सारे हैं, देखो एकांका गुआ है, एक और है सबसे एक्टिव वॉल्केनो की अगर बात करें ओदाज, ओजास डेल सलाडो, ठीक है, एक और है Ojos del Salado, most active volcano है ये, कहाँ पर है? इसी में एल्प्स माउंटेन पर ही है। ये पूरा एक चेन चल रही है एल्प्स माउंटेन की, किसकी? एल्प्स माउंटेन की। आई होप क्लियर है यहाँ तक, एल्प्स माउंटेन। चलो यहाँ पे मैं कुछ इंपॉर्टेंट माउंटेन भी बता देता हूँ आपको, ठीक है। होता क्या है यहाँ पर ये प्लेट्स नीचे जा रही हैं, आपको पता होगा जब मैंने प्लेट टेक्टोनिक्स बताया था, मैंने कहा था कि प्लेट एक दूसरे के नीचे जाती हैं, इस तरीके से जब नीचे जाती हैं तो यहाँ पर क्या होते हैं, चांसेस बनते हैं वॉल्केनो बनने के इस तरह से, क्योंकि क्या होता है नीचे से मैग्मा पुश करता है तो यहाँ पर वॉल्केनो बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है बाद में चल के इस तरीके से ये बस्ट कर जाता है और वॉल्केनो बाहर आ जाता है। तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है, इस तरीके से प्लेट इनर साइड में जा रही है। ये जो पैसिफिक प्लेट है ये इनर साइड में जा रही है यहाँ पर भी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको वॉल्केनो मिलेंगे, ठीक है। इवन आपको यहाँ पर भी वॉल्केनो मिलेंगे, इटली के पास में भी आपको वॉल्केनो मिलेंगे। आई होप यहाँ तक क्लियर हो रहा है। हम्म, यहाँ पर भी ये मेडिटेरेनियन प्लेट, अफ्रीकन प्लेट नीचे की ओर जा रही है, और यहाँ पर भी ये सारी। अब देखो ये पूरा रिंग है, कल ही मैंने बताया था आपको ये रिंग ऑफ फायर है, ठीक है। ये प्रॉपर सबसे ज़्यादा वॉल्केनो और अर्थक्वेक एक्टिविटी यहीं पर आपको देखने को मिलती है, यहाँ से लेके इस जोन में, ठीक है। आई होप क्लियर हो रहा है यहाँ तक, आई होप क्लियर हो रहा है यहाँ तक। जल्दी से बताइए फटाफट। हाँ, प्लेट टेक्टोनिक, अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, ये जो रेंज चल रही है ये कौन से माउंटेन बन रहा है यहाँ पर? ये बन रहा है सर रॉकीज माउंटेन। कौन सा सर? रॉकीज माउंटेन। कहाँ पर है ये? ये आपके नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट पे है। और यहाँ पर एल्प्स माउंटेन है। ये सारे के सारे फोल्ड माउंटेन बता रहा हूँ आपको मैं। कौन से माउंटेन बता रहा हूँ सर आपको? वलई, वलय वाले सारे के सारे माउंटेन पे बात कर रहा हूँ मैं। आई होप क्लियर है। फिर यहीं पे एक और माउंटेन आ जाता है इस जगह पे, यहाँ पे इस जगह पे यहाँ पे एक माउंटेन आता है जिसका नाम क्या है सर? यहाँ पे एक माउंटेन आता है जिसको हम लोग बोलते हैं किस नाम से? एंडीज, ठीक है। सॉरी एल्प्स नहीं होगा ये, ये होगा एंडीज, ठीक है, एंडीज। और ये हो जाता है एल्प्स, ठीक है, एल्प्स कहाँ पर? फ्रांस में आपको मिलेगा। यहाँ पर एक माउंटेन मिलता है जिसको हम लोग बोल देते हैं कौन सा माउंटेन? यहाँ पे मिलता है माउंट एटलस, ठीक है। देखो क्वेश्चन बहुत सारे होंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस कवर अप करते हैं, कॉन्सेप्ट बताते हैं, तो कॉन्सेप्ट में आइए जुड़िए, ठीक है, कॉन्सेप्ट में आइए जुड़िए, ठीक है, कॉन्सेप्ट पढ़िए, पढ़ते रहिए। यहाँ पर भाई दुनिया का सबसे यंगेस्ट माउंटेन हिमालय, ठीक है। हाँ गौतम बहुत अच्छा आंसर कर रहे हो, ठीक है। किस दुनिया के सबसे लॉन्गेस्ट माउंटेन चेन है भाई एंडीज क्या है sir? World's longest mountain mountain chain है। चलो क्लियर है। हाँ फटाफट इसको शेयर कर देना भाई। चलिए फटाफट इसको शेयर कर देना, फटाफट इसको शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और टीजी चैनल से जुड़ जाना, GS GA with Sanjay sir, जहाँ पर हम लोग बहुत सारी क्वेरीज कवर अप करते हैं, ठीक है ना। आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, वहाँ पर क्वेश्चंस के आंसर किए जाएंगे। चलिए आगे बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो यहाँ पे इसका मिलान करना है आपको। अब ऑब्वियस ही बात है, आधी जानकारी तो मैं दे चुका हूँ, आधी जानकारी आप निकालिए। चलिए मैं हाइड कर लेता हूँ खुद को, मैं हाइड कर लेता हूँ खुद को। चलिए फटाफट रिप्लाई करिएगा। क्लियर हो गया है, कॉन्सेप्ट क्लियर करना ज़रूरी होता है, कॉन्सेप्ट क्लियर है तो सब कुछ क्लियर है आपके, ठीक है। इसी तरह से मैं हिस्ट्री की भी क्लासेस लेता हूँ यहाँ पर, आपको पता होगा हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी सारी क्लासेस चल रही हैं, बट धीरे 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 सारी क्लासेस आगे बढ़ेंगी, एकदम से नहीं बढ़ पाएंगी, ठीक है ना। चलिए चलिए फटाफट बताइएगा, चलिए फटाफट रिप्लाई करिएगा क्वेश्चन का। जितनी जल्दी रिप्लाई करेंगे उतनी जल्दी फिर हम लोग आगे बढ़ते चलेंगे क्वेश्चंस पे और भी डिटेलिंग करते चलेंगे।
चलिए फटाफट बताइएगा। हम्म जापान, इनको भाई मिलान करना है, फटाफट बताओ बी सही है या कौन सा सही है। देखो अभी हम लोग देख के आ रहे हैं सर, जापान किसमें है सर? माउंट फूजी, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर अब सिसिली, सिसिली कहाँ पर पड़ता है? इटली में पड़ता है, ठीक है, ये हो गया। अब उसके बाद में यहाँ पर हवाई में क्या आता है? माउंट लुआ, ठीक है। अब जो लाकी कहाँ पर पड़ेगा? आइसलैंड में पड़ेगा। तो ऑब्वियस सी बात है ए का फोर कहाँ पर जा रहा है, ठीक है, ए के लिए फोर जा रहा है, अब बी के लिए थ्री जा रहा है, सी के लिए वन जा रहा है और डी के लिए यहाँ पर सेकंड जा रहा है। कहाँ पर आंसर आ गया? ये आंसर आ गया आपके सामने, बी आंसर सही है। क्लियर है यहाँ तक? कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ज्योग्राफी नहीं आता, ज्योग्राफी देखो, ज्योग्राफी ऐसी कोई बड़ी चीज़ नहीं है, बट डेली कंटिन्यूटी मांगती है, हर चीज़, हर चीज़ कंसिस्टेंसी मांगती है, ठीक है, हर चीज़ कंसिस्टेंसी मांगती है, बस कंसिस्टेंट रहिए, हर चीज़ आपको आती रहेगी, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो नहीं आएगी। आपको ये सोच के चलना पड़ेगा कि मुझे जो चीज़ नहीं आ रही बस उस पर लगना है मुझे, ठीक है, छः महीने लग जाइए बस, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं यहाँ पे, चलिए आगे बात करते हैं। क्वेश्चन समझ में आ गया? Very good, very well. Next question, चलो नेक्स्ट बताओ, ग्रीनविच मेरिडियन टाइम का मतलब क्या होता है? ग्रीनविच रेखा का मतलब क्या होता है? ये तो बेसिक सा क्वेश्चन है, ये हम लोग क्वेश्चन पहले भी कर चुके हैं, ये क्वेश्चन हम लोग पहले भी कर चुके हैं, ये क्वेश्चन हम लोग पहले भी कर चुके हैं। I hope you remember that. जल्दी से बताइएगा ग्रीनविच मेरिडियन का मतलब क्या है, फटाफट बताइए यहाँ पे। ये क्वेश्चन तो पहले भी हम लोग कर चुके हैं भाई, फटाफट रिप्लाई करिएगा। Very good, all the best. चलिए, जीरो डिग्री लैटिट्यूड है या जीरो डिग्री लॉन्जिट्यूड है, 180 डिग्री ईस्ट लॉन्जिट्यूड है या 180 डिग्री वेस्ट लॉन्जिट्यूड है, जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताइएगा, फटाफट रिप्लाई करिए। कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी होती है किसी भी चीज़ में, ठीक है। चलिए शेयर कर दीजिएगा फटाफट। और देखो जितने व्यूज़ हैं कम से कम उतने लाइक तो होने चाहिए मिनिममली, ये सुनो, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चलो फटाफट बात करते हैं आगे। Greenwich Meridian time is the time measured by the Earth zero degree line और द लैटिट्यूड. वेरी गुड, बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। पासेस थ्रू द लंदन, बहुत बढ़िया। तो राइट आंसर क्या होगा इसमें? राइट आंसर जो है वो है जीरो डिग्री लॉन्जिट्यूड। क्या आंसर है इसका? जीरो डिग्री लॉन्जिट्यूड। क्या आंसर होगा इसका? Zero degree longitude. अब देखो दो चीज़ होती है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ यहाँ पर, मैं हर बार रिपीट कर देता हूँ, ठीक है। एक होता है सर अक्षांश, ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन आपके नेशनल पार्क से नहीं आएंगे, नेशनल पार्क के भी क्वेश्चन बन रहे हैं धीरे धीरे, ठीक है, वो भी क्वेश्चन लेके आऊंगा मैं, ठीक है। एक होता है सर अक्षांश और एक होता है सर देशांतर, ठीक है। ये है क्या, इसको बोलते हैं लैटिट्यूड। देखो लेटी, लेटी का मतलब हॉरिजॉन्टल, समझ गए हुए, लेटी, ठीक है। और लॉन्जिट्यूड का मतलब लॉन्ग, लॉन्ग हमेशा कैसे होता है भाई, वर्टिकली होता है, ठीक है ना। लॉन्ग हमेशा कैसा होता है भाई, वर्टिकली होता है। तो ट्रिक अपने हिसाब से दिमाग में बना लो, ठीक है। तो अब जब हम लोग लैटिट्यूड की बात करते हैं तो यहाँ पर अगर मैं बोलूँ तो पांच इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड होते हैं, पांच इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड होते हैं, ठीक है, पांच इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड होते हैं। सबसे पहले यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपसे, सबसे पहले यहाँ पर बात करूँ तो पहला तो कौन सा इक्वेटर हो गया, दूसरा क्या हो गया सर, 23 एंड हाफ नॉर्थ, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर, हम्म, वेरी गुड, ठीक। यहाँ पर अगर बात करी जाए ये जीरो होता है, ठीक है। हम्म, use for date and time, very good. Longitude बहुत सारे यूज किया जाता है। लॉन्जिट्यूड भी बताता हूं मैं, आप जो जीपीएस यूज करते हो, जीपीएस, ठीक है, जीपीएस यूज करते हो, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, उसके लिए भी लैटिट्यूड एंड लॉन्जिट्यूड रिस्पॉन्सिबल है। आई होप क्लियर है, लैटिट्यूड लॉन्जिट्यूड रिस्पॉन्सिबल है। तो यहां पर अगर मैं बात करता हूं, वेरी गुड, बहुत अच्छे, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और साउथ, ये क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। सभी लोग आंसर करिए, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इसको क्या बोलते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ठीक है। फिर यहां पर आ जाता है कौन सा, 66 and half north Arctic circle, Arctic वृत्त बोल देते हैं इसको, इसको बोलते हैं कर्क रेखा हिंदी में, इसको बोलते हैं मकर रेखा हिंदी में, ठीक है। हिंदी इंग्लिश वालों कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। 66 एंड हाफ नॉर्थ, फटाफट इसको शेयर कर देना, ठीक है। Antarctic circle, Antarctic circle, I hope clear है। तो ये पोल्स हो गए। तो यहाँ पे अगर मैं आपसे पूछूं इंपॉर्टेंट लॉन्जी लैटिट्यूड कितने हैं सर, पांच इंपॉर्टेंट लॉन्जिट्यूड्स हैं, लैटिट्यूड्स हैं सॉरी, ठीक है। लैटिट्यूड कितने हैं, पांच है। क्लियर, आई होप क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। और अगर लॉन्जिट्यूड की बात कर ली जाए तो दो हैं, एक तो आपका जिसको हम लोग जीरो डिग्री बोल रहे हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ग्रीनविच मेरिडियन टाइम, ठीक है, Greenwich mean time, Greenwich mean time, जो कि कहाँ से होकर गुजरता है, जो कि गुजरता है लंदन से होके, ठीक है। क्योंकि 1884 में सबसे ज़्यादा भाई ऑब्वियस सी बात है, सबसे ज़्यादा कॉलोनीज किसकी थी, यूके की थी, ब्रिटेन की थी। हम्म, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है, ब्रिटेन की थी। और उसके बाद में भाई यहाँ पर जो मैरीटाइम कॉन्फ्रेंस हुई थी, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल कॉन्फ्रेंस हुई थी, कहाँ पर, वॉशिंगटन डीसी में। कई बार ये बता चुका हूँ मैं, वॉशिंगटन वॉशिंगटन डीसी किसकी कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी? फटाफट बता दो यहाँ पे जरा, वॉशिंगटन डीसी किसकी कैपिटल है, फटाफट बता दो। तो जीएमटी लाइन गुजरती है रॉयल ऑब्जर्वेटरी से, ठीक है, रॉयल ऑब्जर्वेटरी से, ठीक है। इसी के अपोजिट इसके पीछे क्या होती है सर, 180 डिग्री, इसको बोलते हैं इंटरनेशनल डेट लाइन। अब क्वेश्चन ये आ जाता है सर, इंटरनेशनल डेट लाइन किस स्ट्रेट से होकर गुजरती है? अब देखो क्वेश्चन किस तरह से बनना है, इंटरनेशनल डेट लाइन किस स्टेट से होकर गुजरती है। अगर मैं यहाँ पे बनाना चाहूँ तो यहाँ पे बना दूंगा, देखो यहाँ पे ध्यान से, ठीक है, स्ट्रेट भी देख लो फटाफट यहाँ पे, ठीक है। ये क्या है यहाँ पे इस तरीके से, ये आपका रशिया, ठीक है, ठीक है, ये है जापान, छोटे छोटे एरियाज में, ठीक है, ये है जापान, ठीक है, यहाँ पर ये तो चाइना चल रहा होता है, ठीक है, ये कोरियन पेनिनसुला है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें इस तरीके से, ठीक है, ये अमेरिका, ठीक। अब ध्यान सुनो, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सर आर्कटिक सी है। कौन सा सी है सर? आर्कटिक सी। कौन सा सी है? फटाफट रिप्लाई करो, हाँ फटाफट रिप्लाई करो, आर्कटिक सी है। यहाँ पर कौन सा सी है सर? पैसिफिक सी है। कौन सा सी है सर? पैसिफिक सी है, ठीक है। अब ये दो बड़े सी हैं, मैंने कहा है कि दो बड़े सी जब जुड़ते हैं तो किसी पतली सी, पतली सी यहाँ पर एक चीज से जुड़ते हैं, पतली पतली सी वाटर बॉडी से जुड़ते हैं, जिसको हम लोग यहाँ पर क्या बोल देते हैं सर? स्ट्रेट। क्या बोलते हैं सर? स्ट्रेट, ठीक है। और ये जो पतली सी स्ट्रेट जाती है इसको बोलते हैं सर कौन सी स्ट्रेट? कई बार क्वेश्चन आ चुका है यहाँ पे, कई बार क्वेश्चन आ चुका है यहाँ पे, कई बार क्वेश्चन आ चुका है। और सीधे पूछा जाता है कि इंटरनेशनल डेट लाइन कहाँ से होकर गुजरती है, इस तरीके से गुजरती है भैया, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे आइलैंड ग्रुप है ना, यहाँ पे बहुत सारे आइलैंड ग्रुप है, इस तरीके से बहुत छोटे छोटे आइलैंड ग्रुप है, ठीक है, जो ओशिनिया का पार्ट है, किसका? ओशिनिया, ठीक है, ओशिनिया का पार्ट है, हाँ ठीक है। तो ये कौन सा है जल्दी से बताओ? बैरिंग सी बोलते हैं इसको, कौन सा? बैरिंग स्ट्रेट, ठीक है। यहाँ पर छोटा सा बैरिंग सी है, इस जगह पर बैरिंग सी भी है, ठीक है, ठीक है। इसके ऊपर यहाँ पर चुक्की सी है, चुक्की सी, ठीक है। दो बड़ी वाटर बॉडी एक छोटी वाटर बॉडी से गिर जुड़ती है, उसको बोलते हैं बैरिंग स्ट्रेट। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे कि इंटरनेशनल डेट लाइन किस इंटरनेशनल डेट लाइन किस स्टेट से स्ट्रेट से होकर गुजरती है, उसका नाम क्या है? स्टेट नहीं, स्टेट नहीं, स्ट्रे, स्ट्रेट, स्ट्रेट, स्टेट नहीं बोल रहा हूं मैं, स्ट्रेट बोल रहा हूं, स्ट्रेट, स्पेलिंग देखना, स्ट्रेट बोल रहा हूं, ठीक है। और देखो इसी को यहां पर जो पोर्शन है ना, ये ये कहलाता है एस्थमस। क्या कहलाता है सर? एस्थमस। क्या कहलाता है सर? एस्थमस। और ये कैसे आया है? ये आया है जो आपके जो कौन सी ग्लैंड होती है सर? थायराइड ग्लैंड, गले में होती है ना, ठीक है, बटरफ्लाई के जैसी, बस वैसे ही। हम्म बैरिंग स्ट्रेट, प्रणाम प्रणाम प्रणाम, चलिए सभी को प्रणाम, ठीक है। ये कहलाता है पनामा एस्थमस, ठीक है, पनामा नाम सुना है, ठीक है, Panama isthmus. I hope clear है। इसी तरीके से एक क्वेश्चन यहाँ से और बन सकता है, जरा मैं अपने आप को हाइड कर लेता हूँ। एक क्वेश्चन और बन सकता है यहाँ से, स्ट्रेट है तो भाई जरूर बनेगा। इंडिया से रिलेटेड क्वेश्चन जरूर बनता है यहाँ पे कि इंडिया के पास में स्ट्रेट है या नहीं है, इंडिया के पास में स्ट्रेट है या नहीं है, है क्यों नहीं, है क्यों नहीं स्ट्रेट। ये है श्रीलंका, यहाँ पर पड़ता है आपका क्या, बे ऑफ बंगाल। यहाँ पर क्या पड़ता है, जल संधि। बहुत अच्छे बहुत अच्छे, इसको बोलते हैं जल डमरू मध्य संधि, ठीक है, जल डमरू मध्य संधि बोल देते हैं इसको हिंदी में। इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं क्या, इसको बोलते हैं यहाँ पर स्थल डमरू मध्य संधि। डमरू क्यों? क्योंकि डमरू बीच से जुड़ा हुआ होता है ना। चलिए हिंदी में याद दिलाने के लिए धन्यवाद। चलिए अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर होता है इंडियन ओशन, यहाँ पर क्या है अरेबियन सी। अब यहाँ पर पतला सा एक सी जुड़ रहा है ना, देखो यहाँ पर एक पतला सा सी जुड़ रहा है ना, ये देखो यहाँ पे जुड़ रहा है कि नहीं, इसको यहाँ पर बोल देते हैं मन्नार की खाड़ी, ठीक है, वेरी गुड। पाल्क स्ट्रेट, हाँ कई बार क्वेश्चन आता है यहाँ पे पाल्क स्ट्रेट। वैसे ये खाड़ी कौन सी है, इसको गल्फ कौन सी बोला जाता है, ये गल्फ कौन सी है यहाँ पर, एक सेकेंड रुको जरा, हम्म ठीक है, गल्फ ऑफ मन्नार, ठीक है। तो देखो एक क्वेश्चन से कितने सारे क्वेश्चन हम लोगों ने किए, एक क्वेश्चन से कितने सारे क्वेश्चन हम लोगों ने किए। सिर्फ ग्रीनविच मेरिडियन टाइम ही नहीं जाना, इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड जाना, इंपॉर्टेंट लॉन्जिट्यूड जाने, उसके साथ में लैटि लॉन्जिट्यूड जो है वो 180 डिग्री है और एक आपका आ, ये है, ठीक है। और इसके ईस्ट में हम हैं, इसके ईस्ट में हम हैं। और अगर हम मैं अपनी हम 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 अपनी बात करते हैं कि भाई हमारा हमारे हमारा कौन सा लॉन्जिट्यूड है जो कि हमसे होके गुजरता है, वो कौन सा है सर, वो इस जगह पर पड़ता है यहाँ पर, ठीक है, हम्म वो इस जगह से होके गुजरता है, ठीक है, इंडिया के। और ये कौन सा है सर, 83 एंड आ हाफ ईस्ट, जो कहाँ से होके गुजरता है, जो कहाँ से होके गुजरता है सर, नैनी इलाहाबाद, नैनी मिर्जापुर, नया नाम क्या है, नैनी मिर्जापुर, नैनी मिर्जापुर। अगर पुराना नाम पूछ लेगा तो इलाहाबाद पूछ लेगा आपसे, ठीक है, चलो थायराइड बता दो। अरे थायराइड ग्लैंड होती है भाई, थायराइड ग्लैंड होती है ना, ठीक है, थायराइड ग्लैंड होती है, इसमें पैराथायराइड ये सब थायराइड होती है। तो ये जो है ना, ये नाम इसको भी यहाँ पर क्या बोलते हैं, थाइमस ही बोल देते हैं, ठीक है, इस्थमस बोल देते हैं, थाइमस बोल रहा हूँ मैं, इस्थमस बोल देते हैं इसको भी, ठीक है, ठीक है, इस्थमस बोल देते हैं। आई होप यहाँ तक क्लियर है। देखो क्वेश्चन बहुत सारे हैं अपने पास करने को। हम्म, कर्क रेखा नहीं बोलते हैं, अ, कमल, कर्क रेखा नहीं बोलते हैं। फटाफट यहाँ पर रिप्लाई करिए, समझ में आया कि नहीं आया, फटाफट बताइए, जल्दी से फटाफट शेयर कर दीजिए। चलिए आगे बात करते हैं। हम्म, अब क्वेश्चन बड़ा अच्छा आ गया ये तो यार, ये क्वेश्चन पहले भी करवा चुका हूँ, लेकिन पृथ्वी एक घंटे में कितने देशांतर घूम जाती है? पृथ्वी एक घंटे में कितने देशांतर घूम जाती है? अगर इस तरीके से घूमा जाए कितने देशांतर में घूम जाती है? ओके क्लियर है, वेरी गुड। ठीक है, पृथ्वी कितने देशांतर में घूम जाती है, फटाफट बताइएगा, फटाफट इसको शेयर कर दीजिएगा, जल्दी से इसको शेयर कर दीजिएगा, जल्दी से इसको शेयर कर दीजिएगा। आगे बात करते हैं। हम्म, अब फिर से एक वही चीज़ आ जाएगी जो मैं पहले कैलकुलेशन करा चुका हूँ, ठीक है, जो कि मैं कैलकुलेशन पहले करा चुका हूँ, फटाफट बताना है यहाँ पे, ये कैलकुलेशन पहले मैं करा चुका हूँ, अभी उसका भी मैं आपको दिखा दूँगा कि मैंने कैसे कराई थी उसकी कैलकुलेशन, टेंशन ना लो। फटाफट इसका ऑप्शन बताओ। सी ऑप्शन बता रहे हैं कई लोग, कमल किशोर वर्मा सर ने बताया है, अंडरडॉग ने बता दिया है भाई। अरे सही से नाम रख लो भाई, सही से नाम रख लो ताकि पुकारने में भी अच्छा लगे ना, है ना, पुकारने में भी बड़ा अच्छा लगे। वेरी गुड, हाँ very good sir. 360 divided by 24 is equal to 15। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। हम्म, द राइट आंसर क्या है भाई? 15 डिग्री, 15 डिग्री, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत शानदार। ठीक है, जो मैंने बताया था 1884 में क्या हुई थी, प्राइम मेरिडियन कॉन्फ्रेंस हुई थी ना, वर्ल्ड मेरिडियन कॉन्फ्रेंस हुई थी, तो उसमें यही डिसीजन निकला था कि अर्थ को, पूरी अर्थ को, ठीक है, 24 जोन्स में डिवाइड कर दिया जाएगा, जिसमें से आज भी अगर बात कर लिया जाए तो यूएसए के पास में 5 जोन आ जाते हैं, कनाडा के पास में भी 5 जोन आ जाते हैं, और रशिया के पास में आपके 9 जोन आ जाते हैं। पहले ये यूएसएसआर हुआ करता था, Union of Soviet Socialist Republic हुआ करता था, उस समय 11 जोन थे इसके पास में, और आज भी सबसे ज़्यादा जोन्स किसके पास में हैं? फ्रांस के पास में है सबसे ज़्यादा जोन्स।
अच्छा भाई बसंती, चलो क्वेश्चन मार्क, फ्रांस के पास कितने हैं? मैक्सिमम फ्रांस के पास है बट कितने हैं, फटाफट रिप्लाई करना, ठीक है। ये रहा उसका कैलकुलेशन जो लास्ट टाइम मैंने बताया था, ये कैलकुलेशन बताया था और ये सेम क्वेश्चन है। अब देखो जो इसके पहले वाला क्वेश्चन हुआ है वो यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि एक आवर में कितने लॉन्जिट्यूड आते हैं वो ये कवर कर देता है, ये सुनो। और जो ये वाला क्वेश्चन है वो इससे कंप्लीट हो जाता है, और हम कितना आगे हैं ये इस क्वेश्चन से कवर अप हो जाता है। ये सारा कैलकुलेशन मैंने लास्ट टू लास्ट टाइम बताया था, ठीक है, लास्ट टू लास्ट टाइम सारा बताया था मैंने। मेरे पुराने वीडियोस देख लीजिएगा, वहाँ पे मैंने देखो कितने से डिस्कस किया था, यहाँ पे देख लो चाहे तो, ठीक है। बेसिक सा कैलकुलेशन है। टाइम जोन का क्लास लिया था भाई, ये देखो क्लास लिया हुआ है, प्रीवियस वीडियोस देखिए, वहाँ पे मैंने क्लास लिया हुआ है गुरु। चलो हम्म हम्म ये भी सही है गुरु। चलो ये देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक घंटे में कितना होता है, ठीक है, फिफ्टीन डिग्री हो जाएगा वन आवर में, और यहाँ के क्वेश्चन में क्या हो जाएगा आंसर, यहाँ के क्वेश्चन में आ जाएगा फोर मिनट। क्लियर हो गया, फटाफट इसको शेयर कर देना। हाँ चलो अब यहाँ पर क्वेश्चन आ रहा है आपके सामने, how many state share their boundaries with the Nepal. Nepal के साथ कितने स्टेट बाउंड्री शेयर करते हैं, जल्दी से बताइएगा, फटाफट बताइएगा, जितनी जल्दी आप बता पाएँ। क्या हो रहा है भाई, नजर तो नहीं लगा दिया ड्राइंग को मेरी? हम्म लग तो यही रहा है, नजर लगा दिया गुरु। चलो अब ये कुछ ऐसा ही भैया बन गया, ये हमारा प्यारा भारत है। ये नीचे क्यों चला गया आप समझ ही जाओगे अप्रोक्सीमेटली। चलो क्लियर है भाई, पढ़ाई कर लीजिए, पढ़ाई कर लीजिए, पढ़ाई कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे आ जाता है क्या, यूके, यूनाइटेड किंगडम, क्यों सही बोला? अरे उत्तराखंड भाई, उत्तराखंड, ठीक है। चलो सबके कैपिटल ठीक है, सीएम और गवर्नर फटाफट बताना शुरू करो। उत्तराखंड, यूपी, यहाँ पर आ जाता है सर बिहार, यहाँ पर आ जाता है सर वेस्ट बंगाल, और यहाँ पर आ जाता है सर सिक्किम। ठीक है, तो कितने राज्य हो गए सर? फाइव। हम्म चलो मैप से याद रहेगा। चलो फटाफट बताओ, उत्तराखंड की कैपिटल, सीएम और गवर्नर। देखो तुरंत दो मिनट में तैयार हो जाएंगे अभी। हम्म देहरादून, चलो वेरी गुड। देहरादून सीएम कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत। ठीक, जल्दी से बताइए गवर्नर कौन है? यहाँ पे लखनऊ एल के ओ। यहाँ पे कैपिटल क्या है सर? पटना। ये तो मुझे भी पता है, अरे मुझे तो सब कुछ पता है, ऐसा नहीं है सब कुछ पता है। ठीक है, यहाँ पर क्या है भाई? कोलकाता। जल्दी से जल्दी बताएंगे तो भाई आगे चला जाएगा। कोलकाता। यहाँ पर सिक्किम में कैपिटल क्या है? गैंगटॉक। त्रिवेंद्र सिंह रावत सीएम, बहुत अच्छे। हाँ, त्रिवेंद्र सिंह रावत, जल्दी से बताओ फटाफट। सीएम योगी आदित्यनाथ, आनंदीबेन पटेल, बहुत अच्छे योगी जी। ठीक है, आनंदीबेन पटेल, आनंदीबेन, ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। हम्म जल्दी से बताइए और बताइए। हम्म बिहार में कौन है? Baby Rani, Mayura, very good. Kolkata, Dehradun, हाँ वो हो गया, हो गया, हो गया, हो गया। अच्छा, आनंदीबेन पटेल को एक और राज्य का यहाँ पर राज्यपाल बनाया है, वो है एमपी, अतिरिक्त प्रभार। हम्म गैंगटॉक, बहुत अच्छे। देखो यहाँ पे तैयार हो रहा है कि नहीं तैयार हो रहा है, ठीक है, यही चीज है बस। ठीक है, अब अगर मैं यहाँ पे क्वेश्चन एक और पूछ लूँ आपसे, चलो इंटरनेशनल बाउंड्री पूछ डालूं, ठीक है, वो अभी मैं पूछूंगा, ऐसा नहीं है कि नहीं पूछूंगा। ठीक है, आइए, ये आ गया हमारा मैप। ठीक है, हम्म नीतीश कुमार, वेरी गुड, बहुत अच्छे। बिहार पटना नीतीश कुमार और फगू चौहान, बहुत बढ़िया। बीबी रानी मौर्य उत्तराखंड, बहुत बढ़िया। और बताइए फटाफट फटाफट इसको शेयर करिएगा। अब देखो यहाँ पर मैं बाउंड्री भी अगर पूछ लूँ आपसे, ठीक है, बाउंड्री भी फटाफट बता दो यहाँ पे। चलो इंटरनेशनल बाउंड्री भी अगर मैं पूछ डालूँ आपसे, इंटरनेशनल बाउंड्री भी अगर मैं पूछ डालूँ आपसे तो आप बता दोगे नहीं बता पाओगे सर? जल्दी से बताइए आदित्यनाथ। हाँ चलो फटाफट बताइए यहाँ पे पाकिस्तान की बाउंड्री किसके साथ में है?
गुजरात, राजस्थान, पंजाब और यहाँ पर Jammu and Kashmir UT, union territory, ये ध्यान रख लेना। China, Ladakh UT, Ladakh UT, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Sikkim, Arunachal Pradesh. Nepal की बाउंड्री किसके किसके साथ में है, इसीलिए मैं बार बार रिपीट करता हूं। मैंने लास्ट टाइम ये क्वेश्चन पढ़ा चुका हूं, मैं मतलब इस तरीके से बता चुका हूं, क्वेश्चन दूसरा था वो, लेकिन ये तरीका मैं यहां पर, हाँ बोलिए रोहित सर, बोलिए रोहित। बहुत बढ़िया राहुल, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हम्म, अफगानिस्तान के साथ में भी यहाँ पर बाउंड्री बन रही है जम्मू एंड कश्मीर पार्ट की, ठीक है। नेपाल के साथ में यहाँ पर अभी हम लोग देख के आ चुके हैं, नेपाल के साथ में कितने राज्य हैं वो सब देख के आ चुके हैं। भूटान की अगर हम बात करें, सिक्किम, वेस्ट बंगाल, आसाम और अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, सिक्किम, वेस्ट बंगाल, अरुणाचल प्रदेश। और उसके बाद बांग्लादेश की अगर हम बात करते हैं तो वेस्ट बंगाल, आसाम, मणिपुर, फिर आसाम और फिर त्रिपुरा और यहाँ पर मिजोरम, ठीक है। हाँ चलो ये हम लोग देखते चलते हैं, चलो आगे। हम्म, अब देखो नेपाल के साथ में एक रिसेंटली का न्यूज़ है जो मैं यहाँ पर आउटलेट लेके आया हूँ आपके लिए, क्वेश्चन जरूर आएगा। काला पानी और लिपुलेख, काला पानी और लिपुलेख, ये ट्राइजंक्शन एरिया है, ये ट्राइजंक्शन एरिया है। एक्चुअली इस एरिया को हम अपना बताते थे, ठीक है, ये ट्राइजंक्शन एरिया है, इस एरिया को हम अपना बताते थे। यहाँ पर है लिपुलेख, ठीक है, और इस पूरे एरिया को हम हम जानते हैं कि इस तरीके से यहाँ पर क्या है कि ये रिवर बह रही है। कौन सी, कौन सी रिवर बह रही है, बाउंड्री बनाते हुए चलती है, कौन सी रिवर है ये, ये रिवर कौन सी है जो इंडा, नेपाल और इंडिया के बीच में बाउंड्री बनाती है, फटाफट बताओ। नेपाल, ठीक है। अब ये डिस्प्यूटेड लैंड है, किसके बीच में, लिपुलेख इन कालापानी, उत्तराखंड बॉर्डर नेपाल के साथ में। अब इसमें 1816 में सुगौली की ट्रीटी हुई थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 1826 में सुगौली की ट्रीटी हुई थी, ये ट्रीटी बड़ी इंपॉर्टेंट है जो कि नेपाल और ब्रिटेन, ब्रिटिश इंडिया के बीच में हुई थी। यस और नो? हाँ, यहां से क्वेश्चन मेरे हिसाब से अगर नेपाल से निकलेगा क्वेश्चन तो यहां से जरूर निकलेगा, ठीक है। चलो, नेपाल ने काला पानी पे क्लेम किया है, कौन सी रिवर है, काली रिवर है, इसको काली रिवर बोलते हैं। चलिए रोहित क्वेश्चन, क्वेश्चन करिए, क्वेश्चन करिए आप, क्वेश्चन करिए अंजलि, क्वेश्चन करिए। हाँ बात बताइए, आप बताइए, बात बताइए जी, सुनिए, बताइए, चलिए बताइए, आप सब बात बताइए, पहले हम बात ही सुन लेते हैं, पढ़ाए नहीं।
चलिए आई एम वेटिंग, बताइए। चलो क्लियर है, वेट कर लिया। हम्म, आइए बात करते हैं। ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन नेपाल का क्वेश्चन आया इसलिए काला पानी का लेके आ गया मैं। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। चलो आगे बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ जरा यहाँ पे, which one of the state में यहाँ पर सबसे छोटी कोस्ट लाइन किसकी है, सबसे शॉर्टेस्ट कोस्ट लाइन किसकी है, सबसे शॉर्टेस्ट कोस्ट लाइन किसकी है, जल्दी बताइएगा। ठीक है, हम इंडियन ज्योग्राफी पे लेके आएँगे यहाँ पे सबसे शॉर्टेस्ट कोस्ट लाइन किसकी है। फटाफट इसको शेयर कर देना भाई, फटाफट इसको शेयर कर देना, लाइक कर देना। चलिए आगे बात करते हैं यहाँ पे। जो पूछना है डायरेक्टली पूछिए ना भाई, तो मैं पूछ रहा हूँ ना, डायरेक्टली पूछिए, डायरेक्टली पूछिए आप लोग। ठीक है, चलिए शॉर्टेस्ट कोस्ट लाइन किसकी है फटाफट बताना भाई। केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। फटाफट शेयर करो इसको। क्वेश्चन नहीं हो पाएँगे, देखो क्वेश्चंस कितने सारे हैं, अगर मैं आपको दिखाऊं। ठीक है, क्वेश्चंस देखो जरा यहाँ पे, देखो कितने सारे क्वेश्चंस रखे हैं मैंने। ठीक है, देखो विद मैप सारे क्वेश्चन रखे हैं, विद मैप सारे क्वेश्चन रखे हैं। यहाँ पे देखो इतने क्वेश्चन क्या हो जाएँगे क्या? हाँ, थोड़ा सा तो हम लोग को धैर्य रखना पड़ेगा ना, थोड़ा सा तो हम लोग को धैर्य रखना पड़ेगा, धैर्य तो रखना पड़ेगा ना। हाँ, गोवा, कर्नाटका, गोवा तो है नहीं यहाँ पे। ठीक है, कर्नाटका है यहाँ पे। चलो फटाफट बताओ, फटाफट बताओ। चलिए अब यहाँ पे आप खुद से देखकर बताइएगा ये क्या है। ये यहाँ पर गुजरात है और गुजरात की सबसे लंबी कोस्ट लाइन है। सबसे लंबी कोस्ट लाइन किसकी है? अगर लॉन्गेस्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाए, अगर लॉन्गेस्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो आपके सामने आ जाएगा आंसर सर गुजरात। ठीक है, अगर यहाँ पर ये पूछ लिया जाए कि आप ईस्ट से वेस्ट यहाँ पर अरेंज करिए, वेस्ट में अरेंज करिए, तो वेस्ट में क्या हो जाएगा सर? गुजरात की कोस्ट लाइन, उसके बाद सर महाराष्ट्र की कोस्ट लाइन। ठीक है, क्लियर हुआ यहां तक बताओ। हम्म, हम्म, ऑप्शन आपको सामने दिख रहे होंगे, ऑप्शन आपको सामने दिख रहे होंगे। गुजरात हो गया, ठीक है, महाराष्ट्र हो गया, गोवा हो गया, और उसके बाद में कर्नाटका और केरला। इस तरीके से हम लोग स्टेट को डिफाइन कर सकते हैं। इस तरफ देखेंगे अगर हम लोग तो इधर भी डिफाइन कर सकते हैं, इधर भी डिफाइन कर सकते हैं, बट यहाँ पे नाम अलग अलग है कोस्ट लाइन के। कोस्ट लाइन के अगर नाम देखते हैं तो यहाँ पे इसको सौराष्ट्र कोस्ट या कच्छ या काठियावाड़ कोस्ट बोल देते हैं। महाराष्ट्र और गोवा में यहाँ पे कर्नाटका मिला लिया जाए, इसको कोंकण कोस्ट बोल देते हैं। केरला कोस्ट को बोलते हैं मालाबार कोस्ट, ठीक है, आई होप क्लियर है, ठीक है। और तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश को मिलाकर कोरोमंडल कोस्ट बोल देते हैं, ठीक है। और फिर यहाँ पर इसको यहाँ पर मिलाकर क्या बोलते हैं, ठीक है, सरकर, ठीक है, और ये आपका वेस्ट बंगाल और उड़ीसा उत्कल कोस्ट बोल देते हैं। आई होप क्लियर है, चलो क्लियर हो गया। हम्म, अब देखो यहाँ पे अपना आंसर ढूंढो, ठीक है। गुजरात की सबसे ज्यादा है, क्लियर है, गुजरात की कोस्ट लाइन सबसे ज्यादा है सर, यस सर। उसके बाद किसकी है सर, आंध्र प्रदेश की है, यस सर। उसके बाद यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं फिर तमिलनाडु, फिर केरला, और फिर यहाँ पर महाराष्ट्र, फिर उड़ीसा, और फिर वेस्ट बंगाल, कर्नाटका। तो अब यहाँ पर कर्नाटका जो है वो सबसे लोवेस्ट पार्ट पे आ रहा है आपके सामने। आंसर कौन सा है सर, कर्नाटका। सारा आंसर मैंने यहाँ पर बता दिया। Sikkim governor Ganga Prasad ji, very good, बहुत अच्छे। क्लियर है यहाँ तक, जल्दी बताइए, आगे चला जाए। चलो क्लियर हुआ यहाँ तक, समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? हाँ, एक एक क्वेश्चन यहाँ पे बता रहा हूं मैं। चलो आओ नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ। Which one of the following, which one of the following state boundary with the Myanmar, Myanmar के साथ बाउंड्री बनाता है, कौन से देश हैं? As well as the, as well as the, as well as the, ठीक। चलो अगर यहाँ पर हम देखें तो ये क्या है सर, ये सिक्किम है, ठीक है। और यहाँ से ये जो लग रहा है सर, ये यहाँ से लगा लीजिए थोड़ा सा, ये क्या है सर, ये अरुणाचल प्रदेश है। और ये यहाँ पर इस तरीके से ये आसाम है, ठीक है। ये आसाम यहाँ पर भी आ जाता है इस तरीके से, यहाँ पर भी। ये क्या है सर, ये मेघालय है, ठीक है। और यहाँ पर सर क्या है, ये नागालैंड है, ठीक है। ये क्या है सर, ये मणिपुर है, ठीक है, ये क्या है सर? ये मिजोरम है। और ये क्या है सर? यहाँ पे ये असम है, ये भी असम ही है, ठीक है, ये भी असम ही है, ठीक है, ये भी असम है और ये भी असम है यहाँ पे। और ये क्या है सर? ये त्रिपुरा है, ठीक है। हाँ, तो अब मुझे ये बताओ म्यांमार कहाँ पर है? यहाँ से लगा के ये पूरा कोस्ट जो है वो पूरा म्यांमार का है, यस और नो? ठीक है, म्यांमार में कौन कौन आ रहा है सर? त्रिपुरा आ रहा है, त्रिपुरा, ठीक है, त्रिपुरा आ रहा है सर, नहीं। नागालैंड आ रहा है, नागालैंड तो यहीं खत्म हो रहा है क्योंकि बांग्लादेश यहाँ पर आएगा ना। यहाँ पर मैप बनाओ दिमाग में, दिमाग में मैप बनाओ, बांग्लादेश, बांग्लादेश यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पर म्यांमार आ जाएगा। ये बांग्लादेश यहाँ तक भी, यहाँ तक इसकी बाउंड्री है, ठीक है। नागालैंड भी नहीं, नागालैंड ऊपर है, ठीक है। मणिपुर, मणिपुर नहीं बनाएगा, मणिपुर बिल्कुल नहीं बनाएगा। आखिरी बचा क्या? मिजोरम। मैप बनाइए यहाँ पर, यहाँ पर मैप बनाइए, मैप यहाँ पर बन गया, कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी आपको कभी भी। समझ में आया कॉन्सेप्ट कैसे क्लियर होते हैं? मैप बनना चाहिए दिमाग के अंदर बस। चलिए, केरला इतना लेट आंसर कर रहे हो गुरु, केरला इतना लेट आंसर कर रहे हो। व्हाट इज द आंसर? यहाँ पे क्या होगा? मिजोरम। चलो सबकी कैपिटल बढ़ा डालो, चलो सबकी कैपिटल बता डालो, कैपिटल नॉर्थ ईस्ट कैपिटल। और यहाँ पर किस, ठीक है, कैपिटल बता डालो फटाफट, यहाँ पर कैपिटल बता डालो। चलो सेवन सिस्टर्स किसको बोलते हैं? सेवन सिस्टर्स में कौन कौन है? सेवन सिस्टर्स में यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश आ जाता है आपका, ध्यान सुनना, ठीक है। असम है, मेघालय है, त्रिपुरा है, मिजोरम है, मणिपुर है और नागालैंड है। Seven sister plus one brother बोलते हैं, वन ब्रो बोलेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा सिक्किम। समझ में आ गया? वेरी गुड कोहिमा, बहुत बढ़िया। Mafia Rio governor N R N Ravi, बहुत बढ़िया, ठीक है। इम्फाल, बहुत अच्छे। चलो फटाफट देख लो यहाँ पे, हम्म फटाफट देख लो। सिक्किम, गैंगटॉक, ये सुनो, सिक्किम की कैपिटल गैंगटॉक, ठीक। कैसे सही बनाया था या नहीं बनाया था बता दो पहले भाई। मैप बनाया था, ठीक ठाक बना दिया था मैप के नहीं बनाया था, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश ईटानगर, आसाम की दिसपुर, मेघालय की शिलोंग, फिर यहाँ पर नागालैंड की कोहिमा, मणिपुर की इम्फाल और उसके बाद में आइजवाल। किसकी? किसकी? मिजोरम की, ठीक है। मेघालय में एक प्लेस है ना जो बड़ा फेमस है फॉर रेनफॉल, फॉर रेनफॉल सबसे ज़्यादा रेनफॉल होती है जहाँ पर, कौन सा है भाई? हाँ जल्दी से बताओ। चेरापूंजी, ठीक है, या मौसिनराम, मौसिनराम, जल्दी से बताओ कौन सा है, इन दोनों में से कौन सा है रेनफॉल के लिए मेघालय में फेमस, चेरापूंजी या मौसिनराम? जल्दी से, हाँ फटाफट आंसर कर दिया आपने। अजय डेली बस क्वेश्चंस देखिए, ठीक है, और उनसे रिलेटेड जो भी मैं यहाँ पे वर्क देता हूँ उसको करिए घर पे जाके, बस हो जाएगा सब, ठीक है। पहला, पहले चेरापूंजी था, पहले चेरापूंजी था, अब है मौसिनराम, अब है मौसिनराम, पहले चेरापूंजी था, अब है मौसिनराम, ये ध्यान रख लेना। पहले चेरापूंजी था बट अब क्या है, मौसिनराम है। सो आई होप आज की क्लास समझ में आई सभी को, यस और no? Hmm, I hope you all enjoy the class, I hope you all enjoy the class, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले साल, अगले साल मतलब कि सर हैप्पी न्यू ईयर, सभी को मेरी तरफ से नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं, ठीक है, नववर्ष की सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। चलिए मुलाकात करेंगे नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट बात पे। फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जी एस जी ए फिर से बता रहा हूँ भाई, दोबारा बोलना ना पड़े, हाँ G S G A with Sanjay sir जुड़ जाना, और जितने व्यू हैं कम से कम उतने लाइक भी कर देना। चलिए thank you, thanks a lot, God bless you all.